नमस्कार, One India Hindi में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ विवे 29 माई को NDA के 140 वी बैच की पासिंग परेट हुई जिसमें नौसेना प्रमुख एड्मिरल करमबीर जिंग मुख्य अधिती के तौर पर शामिल हुए इस पासिंग आउट परेट में लगबग 300 कैंडिडेट्स ने हिस्सा लिया इसके लावा पासिंग आउट परेट के दौरान शसस्तर बलो के अन्या दिकारी भी शामिल हुए इस खास मौके पर नौसेना प्रमुख एड्मिरल करमबीर सिंग भी मौजूद रहे एड्मिरल करमबीर सिंग ने कहा कि युद की बदलती प्रकरती को देखते हुए सेना में एक जुटता महत्पून है पर इंड़ को ने ही प्रकता है एंडिये की पासिंग आउट परेड के लिए एक महत्पूर कदम माना जाता है क्योंकि इसके बाद वो अधिकारिक तौर पर भारतिय सेना में कमिशन अधिकारी बन जाते है इससे पहले शुकरवार को हभीबुला हॉल में एंडिये के 140 वे कोर्स के दिक्षांत समहरों का यूजन किया गया था इस समहरों में सिक्य विश्वद्याले के खुलादी पती, लेफ्टिनेंट जनरल, डीबी, शेकातकर, सेवा निवरेद, मुख्य अधिती थे इस दोरान 215 उम्मीदवारों को जवाहरलाल नहरू विश्वद्याले के ओर से दिगरी दी गई थी इन में 48 कैड़ेट साइंस स्ट्रीम के थे, 93 कम्प्यूटर साइंस और 74 कैड़ेट्स आर्ट्स के थे इस मौके पर मित्र देशों के 18 उम्मीदवारों को भी डिगरी दी गई थी मिली जानकारी के अनुसार, 44 नौसैनिक कैड़ेटों और वायूसेना के 52 कैड़ेटों को बीटेक स्ट्रीम का कोर्स पोरा होने पर प्रमाल पत्र दिया गया भारतिया नौसैना अकादमी, एच्छी माला और वायूसेना अकादमी हैदराबाद में एक वर्ष के प्रसिक्षन के बाद कैड़ेटों को डिगरी देगे भारतिया नौसैना के चीफ आफ नेवल स्टाफ एडमिरल करंबीर सिंह शुकरवार को अकादमी परिसर में एंडिये के कैड़ेटों के साथ पुशब भी किये थे नौसैना प्रमुक ने शिकारी स्क्वाडरम के कैड़ेटों का दौरा किया था बता दे कि अपनी वर्दी में मौजूदा कैडिटों ने 61 वर्षिय नौसेना प्रमुख के साथ पुशब करना शुरू कर दिया था फिलाल इस वीडियो में इतना ही नमस्कार